नमस्कार दोसुरा को अर्जया पर आपको स्वाह करते हैं मैं हूं अर्जया कर दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले Qualcomm Snapdragon 730 और Qualcomm Snapdragon 835 के बाड़े में तो basically मैंने पिछले दो वीडियो में बताया था कि Snapdragon 730 से 845 या फिर 855 बेटर है कि नहीं है तो यहां पर और एक फ्लक्षिप प्रसेसर है जो कि 835 और काफी लोगों को जो confusion हो रहा है कि 730 अच्छा है या फिर 835 अच्छा है तो मैं जो है सोचा कि आपके लिए एक वीडियो ब चामेरा वीडियो चार्जिंग जैसे हम करते हैं कंपरेजन वाले वीडियो पर वैसे ही करेंगे और एकदम डीटेल में देखेंगे और आंत्म मैं आपको पता हूंगा कि दोनों में से जो कौन सा आपको अच्छा देखन को मिल जाता है तो यहां पर हम सुड़वात करते है से यहां पर च्छेंग पैंचे पटर वहन पर इसंधसरें सेंगे साथ इसरे दुमिल जाते यहां पर यहां पर आपको आपको यहांपर इं। काम करते हैं जो कि यहां पर 1.8 GHz के उपर क्लॉक्ट है यहां पर जो फैब्रिकेशन प्रोसेस ते वह निकल गया था है 8 नानोमीटर का बात करते हैं स्नैप्टेकन 835 की तो इसमें जो आपको सीप्री मिलते हैं उसका डिजैन है क्रायो 280 गा और यहांपे उसकी लिए चार आपको लोवर के पर मिलते चार जो आपको हाइए मिलते वह लोGOड़ेटी री कि जो 730 है वो बहुत ज्यादा बिटर है क्योंकि आपको क्राइब 470 वाले कोर्स मिल रहे हैं कोटेक्स से 76 और कोटेक्स से 55 वाले और साथ में फैब्रिकेशन प्रोसेस जो है क्लियर वहीदा यहां पर सी-प्यू में जो है jsवेन् फर्ट जाता है बात करते वेन अम जीप्यू की तो सेवन फार्ट यह यहां पर बात करते हैं यहां पर हम AI की तो यहां पर जो Qualcomm Snapdragon 730 है इस पपको मिलता है फोर्थ जनरेशन वाले मालिटी कोर Qualcomm AI इंजिन जिसके दलते आप जो है कैमेरा में गेमिंग में वाइज में सिकूर्डी में बैटरी में काफी ज़ले जगाओ पर जो AI की इस्तमाल कर सकते हैं और यहां पर जो DSP है वह है यहां पर आगे निकल जाता है बात करते हैं अगर हम कनेक्टिवीटी की तो यहां पर जो स्नापडेंगर का 730 है इस पर मिलता है X15 वाला मोडम जिसके जलते हैं आपको जो डाउनलोड स्पीड है वह जाएगा यहां पर 800 Mbps तक और अपलोड स्पीड आपका जाएगा 150 Mbps तक साथ में आपको जो इस प्रोसेसर में वाइफाइ 6 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है यानि 802.1 AX साथ में आपको ब्लुटूथ का वर्शन 5.0 और NFC का सपोर्ट जो है देखने को मिल जाता है लेकिन जो यहां पर स्प्रोसेसर में आपको जाएगा 150 Mbps तक और वाइफाइब में आपको वर्शन 5 मिल रहा है और साथ में आपको यहां पर भी NFC का सपोर्ट जो है दिखने को मिल जाता है तो यहां पर थोड़ा से इंटरस्टिंग पाट आ जाते है जहां पर स्प्राइब का जो 730 है इस पर को मिलता है स्पेक्ट्रा 350 वाला ISP यानि इमेल सिग्नेल प्रोसेसिंग यहां पर डूएल में आपको 22 Mbps देखने को मिल जाता है और सिंगल में आपको 48 Mbps देखने को म 32 Mbps कैमेरे का सपोर्ट है तो कैमेरे के अंदर भी जो 730 है वह थोड़ा से यहां पर थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा यहां पर बेटर है बात करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग की तो स्नैप्डान के जो 730 है इस पर मिल जाता है तो जो 730 है इस पर मिलता है फूल एजड 2080P और जो 835 है उस पर मिलता है 4K वाले एजडी अल्ट्रा एजडी डिस्प्ले का सपोर्ट जो कि कफी अच्छा है यहां बात करते हैं लांस्ट चीज की जो कि है चार्जिंग यहां पर जो स्नैप्रेकन का 730 है इस पर मिलता है कुईक चार्च 4 प्लस का सपोर्ट जो कि अ और मैं आप बात करते हो conclusion की कि इस मेंसे इन दोनों मेंसे जो कॉन से बेटर है तो यहां पर सबसे पहले जो CPU है उसके मामले में जो 730 बेटर है GPU AI इसके अंदर भी जो आपको 730 बेटर दिखने को मिल जाता है लेकिन connectivity और जो था डिस्प्ले और क्या था और शायद वीडिय तो डिस्प्ले और जो connectivity है सिर्फ इन दोनों चीजों में जो 835 बेटर है लेकिन पहले जो लोग नया फोन लेंगे तो उनको सबसे पहले परफोमेंसी चाहिए ना तो अभी मैं आपको बताता हूँ 730 यहां पे clear winner यहां पे कोई मतलब बात नहीं है कि 835 में बेटर है यहां सब्सक्राइब नया है और ब्रैंट न्यू है तो यहां पे clear winner स्नाप्डाइन का 730 तो बस यही था इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद दर वीडियो को लेकि आने वाला हूँ मिलते है आप से अगले वीडियो में एक ने वीडियो के साथ तब तक लिए यही बन थार जब तक लिए आप आप लाइब नया है आप साथ जापको अड़ा है जापको वीडियो को लिए बनाप तक लिए जापको लेकि घू खाफ यहां आपको लेकि दिए विए.